JAGTE RAHO. किसी ने बोला ऊपर वाला, इससे क्या तात्पर्य है? ऊपर वाला परमात्मा वो हमसे ऊपर है, इसलिए हम उसे ऊपर वाला बोलते हैं। ऊपर वाला ऊपर है। जो भी मरता है हम कहते हैं वो ऊपर से देख रहा है, तारा बन गया है। बैकुंठ, स्वर्ग, नरक, गोलोक इत्यादि सभी ऊपर है। देवलोक, इंद्रलोक ये भी ऊपर है। और इतनी बार हमने ऊपर के लोकों की बात की है कि सभी वास्तव में ही समझने लगे कि आखिर ऊपर कुछ है। तुम्हें शायद ये पता ना होगा, जिस प्रकार तुम्हारी धरती से तुम्हें चांद, तारे या सूरज या जो जो भी ग्रह दिखते हैं वो ऊपर दिखते हैं, उसी प्रकार अगर तुम चांद पर खड़े होकर देखो तो वहां से भी तुम्हें धरती, सूरज, चांद, तारे ऊपर ही दिखेंगे, वो नीचे नहीं दिखेंगे। अगर सूरज से भी देखा जाए तो धरती, चांद, तारे ऊपर ही दिखेंगे। अब बताओ, ऊपर वाला ऊपर से देख रहा है, समझ आया कुछ? ये तो केवल एक शब्द है कि मरने वाला ऊपर चला जाता है और वो ऊपर से देख रहा है। बैकुंठ, स्वर्ग, नरक, गोलोक ऊपर है। ये धारणाएं बना ली हैं तुमने अनजाने में, अज्ञानता में। मैं इसीलिए कहता हूं कि तुम आंखें खोलो, समझो सत्य को। और सत्य क्या है जिसकी बात बुद्ध पुरुष करते हैं, सत्य धर्म की। सत्य धर्म कोई नया धर्म नहीं है, धर्म ही नहीं है। तो सत्य क्या है? सत्य तो केवल इतना है कि वस्तु को जैसी वो है वैसे ही समझ लेना, बस यही सत्य है। और तुम्हारा सत्य क्या है? तुम्हारा सत्य केवल इतना है कि तुम चेतना हो। किसी भूल से, अहंकारवश तुमने स्वयं को चेतना ना मानकर शरीर मान रखा है।
और शरीर मुक्ति के, शरीर की अमरता के, शरीर के बंधन से मुक्ति के उपाय खोजे जा रहे हो। और जितने भी लोग तुमने अपनी अपनी कल्पना के बनाए हैं ना, वो सभी तो शरीर को ध्यान में रखकर बनाए हैं। तुम मैं प्रधान हो, मैं, मेरा शरीर। अगर इस मैं को थोड़ी देर के लिए तिलांजलि दो, छोड़ो कि शरीर जैसी कोई वस्तु हम मानेंगे नहीं, तो बताओ किसी भी लोक की आवश्यकता पड़ेगी? वैकुंठ की पड़ेगी, गोलोक की पड़ेगी, स्वर्ग की पड़ेगी? इन अप्सराओं को क्या आप करोगे? सोमरस के झरनों का क्या करोगे? ये सब तो शरीर से ही बंधे हुए हैं ना। शरीर होगा तो सोमरस पियोगे, शरीर होगा तो अप्सरा का भोग करोगे, शरीर होगा तो हूरें मिलेंगी। समझ आया? अगर उस शरीर, बुद्धत्व क्या है? बुद्धत्व मैं और मेरा, इसको समाप्त करने का नाम है। जब मैं और मेरा समाप्त हो गया तो शरीर किसका बचा? और जब शरीर नहीं बचा तो किसी भी लोक का क्या करोगे? किसी भी घर का क्या करोगे? दो मिनट के लिए अगर तुम शरीर को भूल जाओ और केवल यह याद करो कि तुम हो, बस हो और कुछ नहीं। जिस प्रकार ये अस्तित्व है, चांद है, तारे हैं और कुछ भी नहीं, तो क्या उस स्थिति के लिए याद करो कि जब दो मिनट के लिए तुम भूले कि तुम शरीर नहीं हो, तो क्या उस स्थिति के लिए तुम्हें उतने पुण्य, उतने जप तप व्रत करने पड़ेंगे? और खाली यह भी नहीं, जप तप भूल जाओ, पुण्य भूल जाओ, क्या पाप करोगे? पाप करने पड़ेंगे? नहीं। केवल होने के लिए, तुम शरीर नहीं हो, तुम केवल हो। उस केवल होने के लिए कौन पाप पुण्य की गठरी बांधेगा? कौन दौड़ धूप करेगा? केवल होने के लिए। मैं के लिए ही हर व्यक्ति सब कुछ करता है। गीता का ज्ञान भी तो यही है कि हे अर्जुन, तू बीच से हट जा। मैं भी तो तुम्हें यही समझा रहा हूं, बुद्धत्व भी तो यही समझा रहा है, तुम बीच में से हट जाओ, मैं और मेरा को छोड़ दो। इस शरीर के अंदर जो अहंकार बसा हुआ है उसको छोड़ दो।
अर्जुन को बोलते हैं कृष्ण, हे अर्जुन तू बीच से हट जा, परमात्मा अस्तित्व जो कुछ करे उसे करने दे, फिर तेरा कोई भी कर्म बंधन नहीं। तुम होते हो और मनगढ़ कल्पनाएं कर लेते हो, स्वर्ग ऊपर है, बैकुंठ ऊपर है, गोलोक ऊपर है। तुम जहां भी खड़े होगे, चाहे पृथ्वी के किसी कोने में या चांद तारों के भी किसी कोने में, हर कोने से सारी वस्तुएं, सारे ग्रह, सारे चांद तारे तुम्हें ऊपर ही दिखेंगे। और उसी ऊपर की वजह से ही तुम्हारा मन ये कल्पनाएं गढ़ लेता है कि ये लोग ऊपर है, या तुम कहते हो ऊपर वाला सभी कुछ देख रहा है। ये जो ब्रह्मांड है ना, ये बहुआयामी है, मल्टी डायमेंशन। तुम फिल्म का एक पोस्टर देखते हो ना, वहां तस्वीर में खड़ा एक व्यक्ति ऐसा लगता है कि वो तुम्हें देख रहा है। तुम आगे जाओ, जब तुम्हें लगता है कि वो तुम्हें देख रहा है, तुम दाएं जाओ, पीछे जाओ, बाएं जाओ, वो ऐसा लगता है तुम्हें ही देख रहा है। उसी प्रकार ये परमात्मा का ब्रह्मांड, ये बहुआयामी है। तुम जहां भी रहो वह ऐसा ही तुम्हारे सामने प्रतीत है कि सारे ऊपर है, लेकिन वास्तव में सारी सृष्टि ही ऐसी है कि सभी तुम्हारे सामने हैं, लेकिन सब ऊपर दिखते हैं। उसी प्रकार परमात्मा, ब्रह्मांड, अस्तित्व वो भी तुम्हारे ही सामने है, बस दृष्टि के आगे झीना सा पर्दा पड़ा है। मैं उसी पर्दे को हटाने की बात करता हूं। फिर वो अल्लाह, वो परमात्मा तुम्हारे सामने है। जिन्होंने ये सूक्त बनाया होगा कण कण में परमात्मा, जिसने ये पंक्ति लिखी होगी जर्रे जर्रे में खुदा, उसने देखा होगा। बिना देखे कैसे लिख सकता है? तुम सागर का पानी पियोगे तभी तो कहोगे खारा है, या जिसने आरंभ में बोला होगा खारा है, उसने पीकर ही तो बोला होगा। बिना पिए तो पानी तो पानी जैसा दिखेगा। नदी का पानी पिया और सागर का नहीं पिया तो कहेगा मीठा ही होगा, जैसा नदी का मीठा वैसे सागर का। लेकिन सागर का खारा है, जिसने पिया उसने अनुभव करके कहा होगा खारा है। तो जिसने बोला जर्रे जर्रे में खुदा है, उसने देखा होगा वो खुदा, लेकिन तुम नहीं देख पा रहे। वो कण कण में परमात्मा तुम्हें प्रतीत नहीं हो रहा है।
सत्य धर्म का मतलब ही यह है, या धर्म भी हटा दो, सत्य का तात्पर्य ही यह है कि वो झीनी सी चादर जो है बस उसी को हटानी है तो सत्य तुम्हारे सामने है। फिर वहां कुछ भी पर्दा नहीं रहेगा, अस्तित्व अपने द्वार खोल देगा। तुम्हारे सामने वो पर्दा, अहंकार का पर्दा, मैं का पर्दा, तुम्हें पता क्यों नहीं चलता? तुम सोचते हो क्या मछली को यह पता चलता है कि वो जल में है? नहीं, पूरे जीवन मछली को पता नहीं चलता कि वो जल में है, क्योंकि वो उसी जल में पैदा होती है, उसी जल में बढ़ती है, खाना खाती है, बूढ़ी होती है और मर जाती है। उसी जल में एक क्षण भी तो उस जल को छोड़ नहीं पाती, तो उसे कैसे पता चलेगा कि वो जल में है? उसी प्रकार कुछ ऐसे सत्य होते हैं, वो इतने नज़दीक होते हैं कि तुम्हें पता ही नहीं चलता। चलो एक और तरीके से तुम्हें समझाऊं। आंख, तुम्हारी आंख सभी कुछ देख सकती है ना, लेकिन आंख को नहीं देख सकती। आंख में और आंख के देखने की क्षमता में इतनी नज़दीकी है कि वो देखने की क्षमता आंख को नहीं देख सकती। मुट्ठी और मुट्ठी की पकड़, मुट्ठी सभी कुछ पकड़ सकती है लेकिन मुट्ठी को नहीं पकड़ सकती। तुम सभी कुछ समझ सकते हो लेकिन मैं को नहीं समझ सकते। तुम सभी कुछ समझ सकते हो लेकिन अहंकार को नहीं समझ सकते, क्योंकि वो मैं, वो अहंकार इतना नज़दीक है। उसी प्रकार तुम सभी कुछ समझ सकते हो लेकिन परमात्मा को नहीं समझ सकते, क्योंकि परमात्मा अंदर रस बस गया है। अगर तुम स्वयं को उठाकर अलग कर दो, उस मैं में, उस मैं में से जिसमें मैं भी है और जिसमें परमात्मा भी है और एकदम घुले मिले बैठे हैं, उसमें से किसी एक को अलग कर दो। अब तुम परमात्मा को तो अलग कर नहीं सकते, परमात्मा तो अलग होते ही तो तुम नहीं बचते। तुम स्वयं को अलग कर दो, जिसको साक्षी तुम बोलते हो, दृष्टा बोलते हो, उस मैं को अलग करते ही परमात्मा दृष्टिगोचर हो जाएगा।
बस यही सिद्धांत है। इसी सिद्धांत को समझकर ही तुम बुद्धत्व को पा सकते हो। मैं तुम्हें कोई हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, पारसी, यहूदी कोई धर्म नहीं सिखा रहा हूं। ये धर्मों को समझ के तो तुम कुछ भी नहीं समझ पाए। जब मैं बुद्धत्व की बात करता हूं तो बौद्ध धर्म भी मत समझ लेना। अगर तुम गलती से बौद्ध धर्म समझ गए और बौद्ध बनने की ओर अग्रसर हो गए तो फिर तुम चूक गए। मैं तुम्हारे बुद्धत्व, तुम्हारे जागरण की बात समझा रहा हूं। तुम्हें जागना है एक नए आयाम के लिए, एक नए अस्तित्व के लिए, एक नई सुबह के लिए। आज इतना ही, शेष किसी और दिन। अंत में तुम्हारे भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, JAGTE RAHO.